27 शक्ति शाली शक्ति शाली धूल तूफान हिट राजस्थान पावर लाइन स्नेप के बाद मृत राजस्थान के अलवर भरतपुर और धूल पूर जिलों में उच गती वाले धूल तूफान पर हमला हुआ पेड़ों को उखार फेंख दिया गया और कई क्षेत्रों में बिजली के दिरुवों को क्षति ग्रस्थ कर दिया गया राजी के माध्यम से एक शक्ती शाली धूल तूफान के बाद कल रात राजस्थान में बीस साथ लोग मारे गए और काई भायल हो गए धूल तूफान ने अलवर ठोडपुर और भरतपुर के पूर्वी राजस्थान जिलों को बुरी तरहें प्रभावित किया बिजली कने फिंक दिया और घर गरने लगे अधिकारियों का डर है कि मनने वाले लोगों की संख्या बर सकती है आलवर ठोडपुर और भरतपुर जिलों में अधिक्तम नुकसान देखाया गया वसंधरा राजे ने घायल लोगों को साहता प्रदान करने के लिए अधिकारियों से कहा है घरों में गिरावट आये बिजली की लाइनों को तोड़ दिया पेड़ों को कई हिस्सों में उखार फिंक दिया गया दिल्ली से 164 किलो मीटर दूर अलवर पेड़ गिरने से बिजली की धुरुवों को क्षती ग्रस्थ होने के बाद कल रात से बिजली के बिना बिजली हो है भरत पुर जिली में अधिक्तम नुकसान हुआ जहां 11 मौतों की सूचना मिली है राजस्तान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने घायल लोगों को सहायता प्रदान करने के लिए प्रभाविट जिलों के अधिकारियों से काहा है अलवर भरत पुर और ढोल पुर में तूफान के बाद परिशान मैंने संबंदित जिला अधिकारियों से सभी घायल लोगों के इलाज के लिए हर संभव मदद सुनिश्चित करने के लिए कहा है उन लोगों के परिवारों के प्रती मेरी समवेदनाएं जिन्होंने अपनी जीवन को दिये हैं वसंधरा राजे ने आज सुबह ठ्वीट किया राजस्तान के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस नेटा अशोग गेहलोत ने अपनी उदासी व्यक्त की और कहा कि वह आज अपने जन्म दिन समारोह को रद्द कर रहे हैं उद्वार की शाम को धूल तूफान और भारी बारिश ने दि गड़ गड़ाहट कुछ मिनिट से अधिक समय तक चली गई बुरी मौसम के कारण दिल्ली से दो अंतराश्टिय उडानों सहिप 15 उडाने दिल्ली से हटा दी गई उद्वार को राजस्तान के कुछ हिस्सों में गर्मी की लहर की सुचना दी गई जिसमें कोटा उच उतम त कुफान गर्मी की लहर और हलकी बारिश की जितावनी गी थी